नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है exam tak यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में हम लोग जो दिल्ली पुलिस में कांस्टेबल भर्ती आई है, जिसको एसएससी कंडक्ट करवाएगी, उसका एग्जाम Delhi Police Constable भर्ती के बारे में पूरी डिटेल जानेंगे। टोटल लगभग 6000 के आसपास में पोस्ट है। उम्र सीमा, योग्यता, चयन प्रक्रिया, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। आप इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ सभी व्हाट्सएप, Telegram, फेसबुक ग्रुप में शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हर नया नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं पहले मैं आपको वो बता दूं। दिल्ली पुलिस में जो फॉर्म निकला है फ्रेंड्स, लगभग 6000 की पोस्ट का है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी मैं आपको पढ़कर बता दूंगा। पहले बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो एप्लीकेशन जो है स्टार्ट हो चुके हैं एक अगस्त से, ठीक है ना। एक अगस्त दो हजार बीस से ये इसकी एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुके हैं। लास्ट डेट क्या है, सात सितंबर दो हजार बीस, ठीक है ना। तो सात सितंबर तक ये फॉर्म भरे जाएंगे। ऑनलाइन फीस पेमेंट जो है आप लोग नौ सितंबर तक भर सकते हैं। ऑफलाइन फीस चौदह सितंबर तक। ऑनलाइन एग्जाम डेट जो है फ्रेंड्स, अभी जो एसएससी ने निकाली है सत्ताईस नवंबर से चौदह दिसंबर दो हजार बीस के बीच में, because SSC का जो है टाइम टेबल पहले ही आ चुका है, तो इनके बीच में जो है कहीं ना कहीं दिल्ली पुलिस के एग्जाम्स भी करवाएगी एसएससी, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना। अब एडमिट कार्ड अवेलेबल हो जाएंगे नवंबर में, उसके लिए हम लोग वीडियो बना देंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो ये थी इंपॉर्टेंट डेट्स जो इस भर्ती के बारे में है। एक अगस्त यानी कि अभी से डेट स्टार्ट है, सात सितंबर दो हजार बीस से पहले सभी लोग फॉर्म जरूर भर लीजिएगा। छह हजार जितनी बड़ी भर्ती है ये। एंड एप्लीकेशन फीस कितनी है, तो जनरल एंड ओबीसी वालों के लिए सौ रुपए, ठीक है ना। जनरल एंड ओबीसी मेल के कैंडिडेट्स के लिए सौ रुपए फीस है। एसटी एससी कैंडिडेट्स के लिए कोई फीस नहीं है एंड फीमेल कैटेगरी के लिए भी कोई है, फीस नहीं है। यानी कि अगर कोई ओबीसी की फीमेल है, ओबीसी की गर्ल्स है, तो उसके लिए कोई फीस नहीं है, ठीक है ना। ये आपको याद रखना। Only male candidates general OBC वालों के लिए फीस है। एंड जो भी आप लोग फीस कैसे पे कर सकते हैं, तो debit card, credit card, net banking किसी के थ्रू भी पेमेंट कर सकते हैं ऑनलाइन माध्यम से। ओके, चलिए नेक्स्ट बात करें एज लिमिट की, ये इंपॉर्टेंट है। एंड आपको बता दूं एज लिमिट जो है एक जुलाई दो हज़ार बीस के आधार पर गिना जाएगा, यानी कि आप लोग एक जुलाई दो हज़ार बीस को अट्ठारह वर्ष से ऊपर होना चाहिए आपकी एज एंड पच्चीस वर्ष से कम होनी चाहिए। यहाँ पर जो है एज में काफी सारी छूट भी दी गई, जैसे ओबीसी वालों को तीन साल की दी गई, एसटी एससी वालों को पांच साल दी गई। जो भी एक्स सर्विसमैन है या जो भी दिल्ली पुलिस में ऑलरेडी है उनके लिए और भी काफी सारी अलग अलग छूट है, तो वो लोग आप लोग ऑफिशियल नोटिफिकेशन में देख सकते हैं, जिसका लिंक मैं नीचे डाल दूंगा। काफी सारे अलग अलग तरीके से छूट दी गई है एज में, तो वो देख लेना। बाकी अट्ठारह से पच्चीस के बीच में कोई भी है वो फॉर्म भर सकता है। ओबीसी वाला है तो उसको अट्ठाईस तक फॉर्म भर सकता है एंड जो एसटी एससी है वो तीस साल तक फॉर्म भर सकता है। ओके, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। अभी जो बताऊं constable executive in Delhi police post का नाम है ये। अब मेल एंड फीमेल के लिए, मेल के लिए तीन हजार नौ सौ दो पोस्ट है एंड फीमेल के लिए एक हजार नौ सौ चौवालीस, यानी कि टोटल जो पोस्ट है वो मैं आपको बता दूं छह हजार के आसपास है।
एंड इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है एलिजिबिलिटी जो है ten plus two intermediate exam in any recognise board in India, यानी कि आपको बारहवीं पास होना चाहिए, चाहे सीबीएसई हो, आरबीएसई, कोई भी बोर्ड हो, चाहे ओपन बोर्ड हो, ठीक है ना। कोई भी स्टूडेंट पूछते हैं कि भाई ओपन बोर्ड से फॉर्म भर सकते हैं, भर सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर क्या हो, any recognise board in India, ठीक है ना, रिकॉग्नाइज होना चाहिए। उसके बाद क्या है, मेल कैंडिडेट के लिए क्या है कि उनके साथ में लाइसेंस होना चाहिए गाड़ी चलाने का, ठीक है ना, मेल कैंडिडेट्स के लिए, फीमेल के ये मैंडेटरी नहीं है। एंड और डिटेल के लिए आपको नोटिफिकेशन पढ़ना पड़ेगा क्योंकि काफी सारी डिटेल मिलती है। नोटिफिकेशन आप लोग ये देख सकते हैं, एसएससी ने जारी किया है ये नोटिफिकेशन, पूरा का पूरा 50 पेज का नोटिफिकेशन है, जिसका लिंक नीचे डाल दूंगा, जिसको भी पढ़ना है पढ़ सकते हैं। बाकी मोटी मोटी जो भी चीजें हैं वो मैं आपको बता दूंगा इस वीडियो में, तो आप लोग देख सकते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट बात करें कैटेगरी वाइज जो पोस्ट है वो मैं आपको थोड़ी सी डिटेल बता देता हूं। तो जनरल मेल के लिए जो है, कांस्टेबल मेल के लिए जो है जनरल में 1800 के आसपास पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस के लिए 381 है, ओबीसी वालों के लिए 736 के आसपास पोस्ट है, एससी वालों के लिए 709 है, एसटी वालों के लिए 208 है। टोटल मिलाकर 3902 पोस्ट जो है मेल कैंडिडेट्स के लिए। एंड जो कांस्टेबल फीमेल है उनके लिए 933 जनरल के लिए, 202 ईडब्ल्यूएस के लिए, 387 ओबीसी, 328 जो है एससी, 94 एसटी एंड टोटल 1944 जो है फीमेल के लिए पोस्ट है। अब अब मैं आपको बता दूं फिजिकल एलिजिबिलिटी क्या है मेल एंड फीमेल के लिए अलग अलग कैटेगरी वाइज, तो मैं आपको बता रहा हूं, पूरी जानकारी के लिए देखते रहिए वीडियो को लास्ट तक। जनरल ओबीसी वालों के लिए मेल कैंडिडेट्स के लिए हाइट चाहिए 170 एंड एससी वालों के लिए भी 170 ही चाहिए, लेकिन एसटी वालों को 5 सेंटीमीटर के यहाँ पर छूट मिलेगी, 165 चाहिए। उसके बाद चेस्ट कितनी चाहिए, जनरल ओबीसी वालों के लिए 81 से 85 एंड जो चेस्ट एससी वालों के लिए 81 से 85 एंड एसटी के लिए 71 से 80। ओके, तो ये चेस्ट चाहिए। 6 मिनट में रेस चाहिए 1600 मीटर, तो 6 मिनट में आपको 1600 मीटर रेस कंप्लीट करनी है। 14 फीट की लॉन्ग जंप है एंड 3 फीट जो है 9 इंच जो है हाई जंप है। ओके, एंड फीमेल के लिए हाइट है एक सौ सत्तावन मिनिमम है एंड एसटी एससी वालों के लिए 155 है, बाकी चेस्ट रिक्वायरमेंट नहीं है। 8 मिनट में 1600 मीटर रेस क्लियर करनी है, 10 फीट की लॉन्ग जंप है एंड 3 फीट की हाई जंप है। तो ये थी फिजिकल एलिजिबिलिटी जो कि आपके लिए पूरा करना जरूरी है, compulsory. Okay, and exam selection process कैसा होगा, तो पहले नंबर पर आपका होगा written exam, online exam, second पर होगा आपका फिजिकल टेस्ट एंड थर्ड होगा मेडिकल टेस्ट, उसके बाद फाइनल मेरिट लिस्ट आएगी। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं सिलेबस क्या होगा इसका, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन जो है उसके लिए 100 क्वेश्चंस आएंगे एंड 100 मार्क्स के क्वेश्चंस होंगे, ठीक है ना। 100 नंबर का पेपर होगा, 100 क्वेश्चन आएंगे एंड 90 मिनट लगेंगे, ठीक है ना, यानी कि डेढ़ घंटे का टाइम होगा। General knowledge and current affairs most important part रहने वाला इस एग्जाम का, जिसमें 50 नंबर यानी कि 50% जो है जनरल नॉलेज और करंट अफेयर्स से मिलेंगे आपको सवाल। ये मैं आपको बता दूं कैसे आप लोग प्राप्त कर सकते हैं।
Exam tak चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। डेली करंट अफेयर्स का वीडियो आता है सुबह, उसको देखिए, उससे आपको करंट अफेयर्स साथ में स्टैटिक्स जीके काफी ज्यादा इंप्रूव हो जाएगा। इसके अलावा हम लोग जीके के भी काफी सारे जल्दी जल्दी वीडियो लाएंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए and daily current affairs video जरूर देखिए, आपके इन पचास नंबर में काफी ज्यादा हेल्प हो जाएगी। उसके बाद रीजनिंग के पच्चीस नंबर है एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी के पंद्रह नंबर यानी कि मैथ के, एंड जो कंप्यूटर बेसिक टेस्ट उसके लिए दस नंबर है, ठीक है ना, बेसिक कंप्यूटर का दस नंबर। ओके, तो ये आपको याद रखना। टोटल नब्बे मिनट का टाइम होगा आपके पास और सौ क्वेश्चन है सौ नंबर का, ठीक है ना, तो ये आपको याद रखना। अब मैंने आपको पूरी डिटेल बता दी है, आपको एज लिमिट बता दिया, हाइट वगैरह सब कुछ, एप्लीकेशन फीस, इंपॉर्टेंट डेट्स। फिर भी अगर आपके मन में कुछ भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर Telegram ग्रुप में जुड़ सकते हैं, जहां पर आपको डेली पीडीएफ और Quiz मिलती है। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।